त्वं सोम प्रचिकितो मनीषा, त्वं रजिष्ठमनुनेषि पंथाम। ऐ चाँद, हम तुम्हें अपनी बुद्धि से जान सकें और तुम हमें सही राह दिखाते रहो। ऋग्वेद का यह सूक्त साबित करता है कि चाँद को करीब से जानने की इच्छा इंसान के मन में बहुत दिनों से थी। ये इच्छा भी कि हम आसमान से दिखते कैसे हैं।
ऊपर से भारत कैसा दिखता है आपको?
आ, ये मैं बगैर किसी झिझक के कह सकता हूँ कि सारे जहां से अच्छा।
और तब से शुरू हुई उल्टी गिनती का अंत आया तब जब हमने चंद्रयान के ज़रिए चाँद की ओर कदम बढ़ाना शुरू किया। इस गिनती के पूरा होते ही भारत एक इतिहास रचने जा रहा था। 22 अक्टूबर को तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश की सीमा पर स्थित Sriharikota के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से PSLV-C11 इस चंद्रयान को लेकर जब अंतरिक्ष में रवाना हुआ तो वैज्ञानिकों के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। चार दिन तक मुश्किल हालातों और चुनौतियों से जूझ रहे चंद्रयान ने जब नियत समय पर, यानी छह बजकर बाईस मिनट पर, अपने चाँद तक के सफ़र को शुरू किया तो भारत के सभी लोग अपनी इस उपलब्धि पर झूम उठे। तीन लाख सतासी हज़ार किलोमीटर वाली कक्षा में पृथ्वी की परिक्रमा करने और इस चंद्रयान को चाँद तक पहुँचने में ग्यारह दिन का वक्त लगा। इस दौरान चंद्रयान पृथ्वी के चारों ओर पाँच अलग अलग कक्षाओं में घूमता रहा। Chandrayaan-1 पृथ्वी के उपग्रह चंद्रमा की सतह से 100 किलोमीटर ऊपर कक्षा में स्थापित हो चुका है। अब पहले चंद्रमा की सतह पर मून इंपैक्ट प्रोब को उतारा जाएगा और फिर वहाँ से जानकारी जुटाने का काम शुरू होगा। ISRO का अनुमान है कि यह अभियान दो सालों तक चलेगा और आंकड़े जुटाने के इस काम में मदद करेंगे चंद्रयान के साथ गए कैमरे और स्पेक्ट्रोमीटर।